ऑनलाइन खरीदा फोन बॉक्स में निकला किताब। सुल्तानपुर में एक शख्स को ऑनलाइन शॉपिंग करना महँगा पड़ गया। उसने ऑनलाइन मोबाइल फ़ोन का ऑर्डर दिया था, लेकिन जब उसने मोबाइल का बॉक्स खोला तो उसमें मोबाइल की जगह किताब, टॉर्च, चश्मा निकला। देखते ही युवक का होश उड़ गया। मामला सुल्तानपुर के सूरापुर का है। अमित के नंबर पर एक कॉल आई और उसमें कहा गया कि आपको पाँच हज़ार डिलीवरी के समय देना होगा कि आपको रिबॉक की तरफ से चश्मा, जीन्स पैंट, टी शर्ट और सैमसंग जे सेवन मोबाइल दिया जाएगा। अमित ने ऑर्डर तुरंत बुक करा दिया। डिलीवरी के समय अमित के हाथ में बड़ा सा बॉक्स आया और अमित ने डाक खाने में पैसा पेमेंट करके बॉक्स को खोला तो सन्न रह गया। उस कंपनी के नंबर पर कॉल किया तो कंपनी वालों ने कहा कि अभी तक हमने कोई डिलीवरी नहीं की है। कंपनी की बात कुछ समझ में नहीं आ रही है, आखिर डिलीवरी कहाँ से आई। अमित अपने आप को ठगा सा महसूस कर रहा है। अब वह पुलिस कार्रवाई के लिए मजबूर हो चुका है। सबसे बड़ी बात यह है, अभी भी उस नंबर पर बुकिंग हो रही है। अमित जैसे ना जाने कितने लोगों को ठगी का शिकार बनाया गया होगा। साहेब फल, दूध और भोजन नहीं, स्कूल जाने के लिए रास्ता चाहिए। मेट से होकर स्कूल पहुँचते हैं बच्चे। तहसील का शायद ये इकलौता ऐसा बेसिक स्कूल है जहाँ पहुँचने को कोई रास्ता नहीं है। बच्चों समेत विद्यालय के शिक्षक खेतों की मेड़ से होकर स्कूल तक पहुँचते हैं। कई बार मौका मुआयना करने पहुँचे अफसरों ने इस समस्या को अपनी आँखों से देखा भी है, पर समस्या जस से तस ही बनी हुई है और विद्यालय की भवन भी जर्जर हो गया है। खिड़की दरवाजे टूटे हुए हैं। नए सत्र की शुरुआत हो चुकी है, भवन की रंगाई पोताई भी नहीं हुई है। डॉक्टरों की बात को न मानने के बावजूद आशा बहुओं ने अस्पताल में जड़ा ताला। जामो सीएचसी में आशा बहुओं ने अपनी नौ सूत्री मांगों को लेकर अस्पताल में लगाया ताला। आशा बहुओं की अध्यक्ष सुषमा दुबे की अगुवाई में नारेबाजी हुई। आशा बहू संघ की अध्यक्ष सुषमा दुबे ने कहा कि हम लोगों को अस्पताल में कोई सुविधा नहीं मिल रही है, न ही ठीक तरीके से पीने को पानी और अन्य सुविधाएँ। लगभग चार घंटे तक मेन गेट में ताला जकड़ा रहा। मरीजों को काफी दिक्कतें उठानी पड़ी। डॉक्टरों से नहीं मिल पाए मरीज। खाते से गायब हुआ खाता धारक का पैसा। सुरापुर में स्थित बैंक ऑफ बड़ौदा एटीएम से पैसा निकालने के लिए आया युवक हरिशंकर पालपलिया देवपुर का रहने वाला है। सुरापुर में मडुला रोड पर स्थित बैंक ऑफ बड़ौदा के एटीएम में पैसा निकालने गया। पहले से ही वहां मौजूद किसी आदमी से एटीएम से पैसा निकालने के लिए कहा, जिसमें उसके अकाउंट में चौबीस हजार था और उससे आठ हजार निकालना था, लेकिन दूसरे शख्स को उन्होंने एटीएम देकर पैसा निकालने की बात कही और उस आदमी से आठ हजार निकलवा लिए और इसी बीच में जालसाज दस हजार उनके अकाउंट से और निकाल लिया।
जब तक वह समझ पाते, तब तक वे गायब हो चुका था। लबुआ थाना का भाजपाइयों ने किया घेराव और किया शक्ति प्रदर्शन। वरिष्ठ भाजपा नेता हनुमान प्रसाद सिंह के समर्थन में सैकड़ों भाजपाई हुए जुलूस में शामिल। वहीं दूसरी तरफ़ धीरेन्द्र कुमार सिंह के समर्थक भी काफ़ी संख्याओं में जुलूस लेकर हुए शामिल। मंडल अध्यक्ष वीरेंद्र प्रताप सिंह व वरिष्ठ भाजपा नेता हनुमान प्रसाद सिंह, भाजपा नेता जिला महामंत्री डॉक्टर संतोष सिंह के नेतृत्व में सैकड़ों कार्यकर्ताओं ने थाने का घेराव किया। तलाल फरहत की डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म अठन्नी को नई दिल्ली में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय बिलाल समारोह से प्रशस्ति पत्र जारी। भारत की राजधानी नई दिल्ली में संपन्न अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म फेस्टिवल में अड़सठ से अधिक देशों से प्राप्त होने वाली 219 फ़िल्में प्रदर्शित की गई थी, जिसमें जैकलिन फर्नांडिस, केतन मेहता, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, कला संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री कपिल शर्मा सहित फ़िल्म एवं साहित्य से जुड़े लोग सम्मिलित हुए। कराची, पाकिस्तान के लेखक एवं निर्देशक तलाल फरहत की ठिगने बौने लोगों पर आधारित डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म अठन्नी भी प्रदर्शित की गई, जो कि लघु फ़िल्म की श्रेणी में नामित हुई थी। उन्होंने अठन्नी फ़िल्म को अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म फेस्टिवल प्रदर्शित करके पाकिस्तान के नाम को अंतर्राष्ट्रीय पटल पर सकारात्मक दृष्टिकोण प्रदर्शित करके राष्ट्र प्रेम का प्रमाण दिया। एक विशेष भेंट वार्ता में तलाल फरहत ने कहा कि इस ईद के अवसर पर समारोह के अध्यक्ष रामकिशोर पारची का फ़िल्म को ऐतिहासिक प्रशस्ति पत्र जारी करने पर उन्हें हार्दिक बधाई दी और कहा कि हम इस प्रकार से प्रेम बांटते रहेंगे। सुल्तानपुर से तुफैल इदरीसी की report. Mumtaz Zaveri, India live news, Mumbai.